अगर आपने मेरा चैनल अप्टेक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंज प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दो और सब्सक्राइब बटन के बाजो में जो बैल नोटिफिकेशन ने उसे भी प्रेस कर दो जब जब वीड़ अप्लोड करूंगा अपको आपको आपनेटिकली नोटिफिकेशन आ जाएगा आपको मैं बता तो इसका जो फैन है चालू है जो इसका रिडियेटर फैन है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं जो इसका कूलिंग फैन है फैन चालू है तो इसमें फैन का कोई प्रोब्लम निए नेक्स हमें इसका कूलेंट लेबल चेक करना पड़ेगा आप देख सकते हैं कूलेंट वो्तर है जो लीकेज हो रहा है जो इसके रिजन से ही डारी 2-4 भर ओवरीट हो गया इस आप कहां से लीकेज हो रहा है फैन्स बता तो इसका वाटर पप्स पे यहां से लीकेज हो रहा है क्योंकि यह पोश्चन पर वाटर पम भी लगा हुआ रहता है जो वाटर सेर्कुलेशन के लिए काम करता है तो अब यह में रिप्लेस करना अलो इसके लिए बता हूं आपको क्या क्या प्रोसेज़र इसमें यूज करना अलो मैं इसा बॉटर एक ग्रेज़ आपको करना धोड़न वाटर परैस्त के लिए को सब्सक्राइण पराइब कर दोुए को बिलेश्चन फॉटर दोसरी को आसे डाटर परणाब्स खेंगन को शुड़न्स हो थैसे अपने कोुल सब्सक्राइब तो यह तो मालूम नहीं कि इस पर ग्रीन को लेंड डाला है बड़ जब अभी नया रालेंगे तो इस पर रेर वाला पुलेंड डालेंगे सबसे पहला मुझे इसका इंजन पुली खोल के लेना होगा मिंस लूस करके लेना होगा उसके बाद में इसका वी बैल खोलूँगा इसके लिए फ्रेंड से स्पेशल टूल आता है एम 10 बोल के टूल आता है इस पाइनल सेट बोलते इसको और इससे में इसको खुलने आप इसके चार बोल्ट है जो चार बोल्ट लूस करने आप अब खाल ओडता है अब ही मैं इसका वी बेल खुलना आला हूं इस 16 mm का पैनल लगा हूं में इससे इजीली जो है मैं आटो टेंशनर को टेंशन करके बेल भार निकालूंगा जाएं इससे बेल क्वगला करिको करुछ goodness कि बाटो कि अब देख सकते हैं कि वाटर यहां पर जमा हो गया जो पूलेंट वाटर यहां पर जमा हो गया तो यह वाटर बम जाने पर इसे प्रोब्लम साथ है तो फ्रेंट्स अभी मैं इसका टाइमिंग कवर खूल रहूँ इसका इंजन मांडिंग कोड़ लूंगा लेकिन उसके पहले में इंजन पर स्टेंड दूंगा सिप्रोगा क्यूंकि इंजन वाणिंग होता इंजन को सपोर्ट देने का काम करता है में निकालना आपना इसके लिए में जो इंट में स्टैंड दूंगा है कर दो कर दाओ कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो लती जिस जाओ टुज कोचिए लाय जर सकते हैं झाल मिल्ग जाओे जानके निस एफने लाँ जानके बुदें जाओे से लाँ एफने लाँ दाफे बुदेंक। भाँट कोचिए लाँ प्रेंस यह इसका इंजन बॉर्डिंग है प्रेंस मैं फांदेशन खुला हूँ बता आपको इसका फ्राउस फांदेशन का ब्रैकेट भी है मिनस इंजन मॉर्डिंग का ब्रैकेट भी है यह भी खोल के लेना होगा उसके बाद है जो हम टाइमिंग और निकालेंगे तो फ्रेंज देख सकते हैं मैंने इसका फाउंडेशन खुल दिया अब यह जो टाइमिंग कवर है यह खुलना है मुझे यहाँ पे 30 mm का स्कुरू दिया हुआ है तो यह सब खुलूंगा और टाइमिंग कवर को बाहर निकालूंगा अब देख सकते हैं इसका वाटव पप्प यह पोश्ण पुरा ग्रीन हो गया है जो इसको मैं को रेप्लेस करना तो इसके पहले मुझे सब टाइमिंग लॉक पर के लिए लेन होगा इसके बाद मैं वाटर पॉम को खोलूंगा यह इसका वाटर पॉम है अभी इसको मैं खुलना हुला उका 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 ईहाँ प्रप्राइब करता है कर दो भाल-चैंट भाल भाल रज़ ज़क्ट को ही श्यांग अब देख सकते हैं यह वाटर पंप बैठता है तो यह सर्फेस में पॉलिश करके लूँगा है क्योंकि इसका रिंग है जो वाटर पंप का हो रही है स्मूटली अंदर जाना चीए पीदा पानी रहता है तो यह पॉशन पॉलिश करके लूँगा है अब देख सकते हैं मेरा जूना वाटर पंप यहां से पुड़ा रश्टी हो गया था सो इसके वज़े से लीकेद चालू होने लग गया इसके ओरिंग सब कर गए दे इसको लीकेज करने का सो मैं अभी नया लेकिया है वाटर पंप फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने नया यह वी डवल्यू का वाटर पंप लेकिया है यह दर को फ्रेंड्स तो यह देख सकते हैं आईसा रहता है यह इतना अच्छा कंडिशन में रहता है बड़ अपना वन लैक्ट्यू पर चल चुका है तो जाना नॉर्मल ही ऐसा कि अब देख सकते मैंने इसका वाटर पॉम में रिपलेस कर दिया हो इसके पहले मैंने ये सब कैम शाफ्ट है जो लॉप करके लिया हो और इसका हाई प्रेशल पंप एंग उसको भी रॉक करके लिया हो तो यह उन्यूर्थ टाइमिंग यहुँद आंगर करके लेना होता है देख सकते क्रेंग शाफ को भी मैंने लॉक करके लिया है यहां पर एक मार्किंग दिया हुआ है यह मार्किंग टूल के मार्किंग के साथ मैच होना चाहिए तब जाके जो पिश्टन हमारा टीडी सी पर आएगा तो उसी समय मालूम पर याता है जो अपना टाइमिंग है वो स ले ऑफ सकते है इधा मार्किंग दिया हूए है टूल में भी मार्किंग दिया हुआ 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 कि आपस में मैच होना मंक कर तो इसके लिए में स्पेशल टूल आए हुँ तो क्या मुझे इसलिए टाइमिंग मिल जाएगा अब देख सकते हैं न्यू वाटर पंप डाला में और उसके आधिये टाइमिंग बेल भी में न्यू डाल रहा हूँ क्योंकि जो पानी लग लगके जो उसका कॉनेटी होता है जूना टाइमिंग बेल को खराब हो चुका था तो इसके लिए मैं यह नाया टाइमिंग बेल भी डाल रहा हूँ क्योंकि अपना सेफटी सार के लिए करना ज़रूरी था मैं पर आधिक दिलाएगे तो फ्रेंट्स टाइमिंग बेल इजीली बिटाने के लिए यह कैम पुली का तीन बोल्ट लूस करके लेना होता है तो क्या अपना टाइमिंग बेल इजीली बैड़ी है तो फ्रेंट्स अब देख सकते मैंने इसको लूस किया हूँ तो प्रेंट्स अपको Fest आफिक्त बताता होया जोलीत लोधी बेड़ी हाँ एकंग तो आपको अपिशन क्यों मीन ह४ीं चलिक बताता आपको सब्सक्राइब pagar क में तो निरिव शुट कर दो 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 कर अब देख सकती है इसका ओटो टेंशन अरे इससे क्या होता हम बेल टाइट होता इससे अभी में टेंशन करना अलो अब देख सकते फ्रेंश यह जो एरो मार्क है यह दोनों के बीच में आना चाहिए यह कंपनिया इससे ही रिकेमेंट करती है विच मिन यह जो बेल का टेंशन है रेक्दम पर्फेक्ट है अब देख सकते मैंने टाइमिंग बेल इंश्टॉल कर दिया हो आपको बताया है मैंने इसमें जो फूलेंट ए ग्रीन कलर का है तो मुझे आभी इसको फ्लश करना पड़ेगा विचिक्ट इसके अंदर रेड कलर का कूलेंट यह पर आप है इसके लिए में इसके रिटन पाइप में पाइप लगाया हो तो यह फ्लश हो जाएगा अब देख सकते फ्रेंज ए ग्रीन वाला कूलेंट मुझे निकालना है तो इसके ने प्रोसीजर करना जडूरी है कि कमपनी रिकेमेंट करती है रेर कलर का पूलेंट डालनेगा इसको यह अभी आइधिंग हाफ एन आवर की उपर याएगा प्रोसेस कंप्लीर होने के लिए उसके बाद जो ठीक हो जाएगा अपना आपको बता मैंने इसका में व पिल करते रेनेगा जब यह पानी अंदर या अब जाएगा तो यहां से जो ग्रीन कलर का कूलन जब भार आएगा तो इसको हम पानी रिपील करती ही रेनेगा जब तक यहां से वाइट कलर का पानी ना आ आगा के जैसा कि फ्रेंज मैंने आपको बताया Miller ने इसका kommtन कर्ण करती और गार का कुल 되면 कर दिया पाइप से और इसके लिए धो गंटे मुझे गारी स्टार्ट करने बड़ेर मत करो अपके technician जो रहेगा उसको बताव कि कुण सा coolant recommend होता है कूपकि 2 घंटा बे वज़ा मैंने गारी स्टार्ट किया सो इसके लिए इतना diesel waste हो गया मेरा C idling पर गारी start किया बिना वज़े गारी start करना बढ़ा क्योंकि मुझे flush करना था और कोई तरिके भी नहीं इसके flush करनेगे सो क्या इतना मेरा डीजल भी यूज हो गया ना वेश्ट हो गया सो ऐसा मत करो जो कमपनी रिकेमेंड करती है वही कुलेंड डाला गरो सो यह प्रॉब्लम नहीं आएगा कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए